Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 16 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है हिंदी विषय से और जिसमें हम समझ रहे हैं कविता दीवानों की हस्ती को। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत के पाठों पर आधारित इन कार्यपत्रकों के माध्यम से आपसे विभिन्न पाठों पर चर्चा की जा रही है। आइए इसी क्रम में आज दीवानों की हस्ती कविता की कुछ और पंक्तियों पर चर्चा करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली कुछ वर्कशीट में हमने इसकी पहले वाली पंक्तियों पर चर्चा की थी, आज उससे कुछ आगे की चर्चा करते हैं। तो देखते हैं आखिर आज कौन सी पंक्तियां हैं। हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। तो देखिए, ये जो मैं ब्लू टिक लगा रहा हूँ ये केवल समझाने के लिए, पढ़ने के लिए, आपको कहीं वर्कशीट में या कॉपी में नहीं लगाना। हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। अब अपना और पराया क्या, आबाद रहें रुकने वाले, हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। देखिए, वाकई ही बहुत अच्छी कविता है ये और बहुत बढ़िया मैसेज ये हमें देती है। अब इसमें एक अपरिचित शब्द आया उर। उर का मतलब होता है हृदय, ठीक है। अब हम इन पंक्तियों का भावार्थ समझते हैं कि आखिर इन पंक्तियों के माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि हम कमी और शिकायतों का रोना रोने वाले लोगों के बीच बिना रुकावट प्यार और खुशियां बांटते चले हैं। यदि हमें कहीं असफलता, निराशा या हार भी मिली तो उसे भी सहज स्वीकार करके ही हम आगे बढ़ें। यानी हम हमेशा उन लोगों के बीच में प्यार और खुशियां बांट रहे हैं जो हमेशा कमी का, शिकायतों का रोना रोते रहते हैं। और ऐसा नहीं कि हमें सफलता मिलती है, अगर हमें असफलता भी मिलती है, निराशा भी मिलती है, तो उसको भी हम हंस के स्वीकार करते हैं। फिर जो दूसरी पंक्तियां हैं उनका आशय क्या है? इन पंक्तियों में कवि कहना चाह रहे हैं कि इस यात्रा में हम अपना और पराये का भेद हमने मिटा दिया है।
जो हमारे साथ नहीं चल सकते थे, जिनको एक जगह रुक कर काम करना पसंद था, वे अपनी जगह रुके। हमने अपने लिए स्वयं के नियम बनाए थे और ज़रूरत पड़ने पर हम उन्हें तोड़कर भी आगे बढ़े। यानी कहने का मतलब है कि हम अपने आप में सर्वे सर्वा हैं। हमने अपना और पराया सब मिटा दिया। जो हमारे साथ नहीं चल सकते थे, एक जगह रुक कर काम करना पसंद करते थे, वो अपनी जगह रुक गए। लेकिन हमने तो अपने नियम स्वयं ही बनाए थे और जब ज़रूरत पड़ी तो उन नियमों को नियमों को हमने ही तोड़ दिया। देखा, वाकई ही बहुत अच्छी पंक्तियाँ हैं ये। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर पर। पहला प्रश्न है कि कवि लोगों को भिखमंगों की दुनिया क्यों कह रहे हैं? देखिए, यहाँ भिखमंगों की दुनिया से कवि का आशय है कि यह दुनिया केवल लेना जानती है, देना नहीं। कवि ने भी इस दुनिया को प्यार दिया, पर इसके बदले में उसे वह प्यार नहीं मिला जिसकी वह आशा करता है। फिर इसके बाद है दूसरा प्रश्न। प्रश्न नंबर दो, स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। पंक्ति से कवि का क्या आशय है? तो इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि ये दुनिया बड़ी ही स्वार्थी है, परंतु कवि स्वार्थी नहीं है। इसलिए उन्होंने स्वार्थी दुनिया पर बिना किसी शर्त के अपना अनमोल प्यार लुटाया है। तो इसका मतलब ये हुआ स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। फिर प्रश्न नंबर तीन है, देखिए यहाँ पर प्रश्न आप इसको ना ऐसे लिखिए, ये कई बार टाइपिंग में हो जाता है। स्वच्छंद शब्द का विलोम शब्द लिखिए। देखिए स्वच्छंद का मतलब होता है बिना किसी फिक्र के, आजाद से। तो स्वच्छंद शब्द का विलोम क्या बनेगा? नियंत्रित, जिस पर किसी का नियंत्रण हो। और स्वच्छंद का मतलब बेफिक्र होकर, किसी का नियंत्रण ना हो जिस पर। फिर इसके बाद है प्रश्न नंबर चार, उर शब्द के पर्यायवाची लिखिए। तो एक तो हमें पता ही चल गया कि उर शब्द का पर्यायवाची क्या है, हृदय, जो कि हमें वर्कशीट में ही लिखा हुआ है। फिर छाती, वक्ष, वक्ष स्थल और हिये, तो ये सारे इसके पर्यायवाची यानी सेम अर्थ वाले, समान अर्थ वाले शब्द। फिर इसके बाद पांचवा प्रश्न, कवि किस प्रकार के बंधनों से बंधने और फिर उन्हें तोड़ने की बात कर रहे हैं? तो बहुत आसान है, कवि के अनुसार संसार में अपना को अपना कोई अपना और कोई पराया नहीं है। वे कहते हैं कि वह स्वयं इन बंधनों में बंधे थे और स्वयं इन बंधनों को तोड़कर आगे चलते जा रहे हैं तथा इससे वे प्रसन्न हैं और सदा चलते रहना चाहते हैं। तो इसलिए उन्होंने कहा कि वो मतलब इस तरीके से बंधनों को में बंधने और उन्हें तोड़ने की बात वो कर रहे हैं, यानी स्वयं ही बंधे थे और स्वयं ही जब जरूरत पड़ी तो उसको वो तोड़कर आगे बढ़ते चले जा रहे थे। फिर इसके बाद गतिविधि। गतिविधि है उपर्युक्त पंक्तियों में से आपको कौन सी बात सबसे ज्यादा अच्छी लगी और क्यों, अनुच्छेद के रूप में अपने विचार लिखिए। तो देखिए जो मुझे पंक्तियां पसंद आई वो तो ये हैं, आपको जो पंक्तियां पसंद आई वो भी लिख सकते हैं। जैसे हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। ठीक है, तो इस इसका मतलब क्या है?
दीवानोंकीहस्ती कविता की इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि ये दुनिया बड़ी ही स्वार्थी है। लोग स्वार्थ में इतने अंधे हैं कि बस भिखमंगों की तरह सबसे कुछ ना कुछ मांगते ही रहते हैं, मगर कवि स्वार्थी नहीं है। इसलिए उन्होंने स्वार्थी दुनिया पर बिना किसी शर्त के अपना अनमोल प्यार लौटाया है। लोगों को प्यार बांटने का खूबसूरत एहसास हमेशा कवि के दिल में रहता है। तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। अब मैं आपको बताऊं, टेलीग्राम ऐप पर भी हमने अपना चैनल loveneesh sirkiclass बनाया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस चैनल को ज्वाइन कीजिए और वहां पर इस वीडियो का लिंक और जो आपकी क्लास के दूसरे इंपॉर्टेंट वीडियो लिंक्स हैं वो सब एक ही जगह मिल जाएंगे, आपको कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत।